हे गाइस, मैं हूं Suraj Kanyal और स्वागत करता हूं आपका Hi Tech Bharat इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों अगर आपका WTMP Who Touched My Phone ये जो एप्लीकेशन है वर्क नहीं कर रहा है, सही से वर्क नहीं कर रहा है, यहाँ पर अगर आप इस पे एप्लीकेशन पे जाते हो और यहाँ पर ऑन करते हो इसे, तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का इस तरह का नोटिफिकेशन दिखाई देता है, this app may not work properly वगैरह वगैरह। तो ये सब प्रॉब्लम्स जो होते हैं, या फिर अगर समझो इसको ऑन भी कर लिया आपने तो बाद में फिर अगर समझो अपने फ़ोन को लॉक किया तो वो जो बराबर से वर्क नहीं करता है ये ऐप, तो सब का प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन है क्या होगा और किस तरीके से ये जो एप्लीकेशन है आप यूज़ कर सकते हैं और इसका जो प्रॉब्लम है सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं वीडियो और जानते हैं how to fix who touch my phone app. तो सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको प्ले स्टोर पर आना है और सर्च करना है WTMP। जहाँ पर अगर आपने इस एप्लीकेशन को अब तक अपडेट नहीं किया तो यहाँ से आप जो है अपने प्ले स्टोर से इसे अपडेट कर लीजिए। एप्लीकेशन अपडेट करने के बाद चेक करिए, अगर सही से चलता है तो गुड, नहीं चलता है तो यहाँ पर आपको फिर क्या करना होगा, अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आना है। यहाँ पर आपको सेटिंग्स में आकर यहाँ पर आपको टैप करना होगा ये ऐप्स के ऑप्शन पे। ऐप्स के ऑप्शन पे टैप करने के बाद यहाँ पर आपको जो है मैनेज ऐप्स का ऑप्शन दिखता है, उसके ऊपर टैप करना है। यहाँ पर आपको WTMP search करना है, ठीक है। W है मतलब सबसे नीचे होगा WTMP। अगर आपको यहाँ नहीं मिलता है तो आप यहाँ से भी इसको सर्च कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप टैप करें WT, तो यहाँ पर WT लिख दिया तो यहाँ पर आ गया। इसके ऊपर हम टैप करेंगे। टैप करने के बाद यहाँ पर क्लियर डेटा का ऑप्शन दिखता है, उसके ऊपर टैप करना है और क्लियर कैशे पे टैप करेंगे। क्लियर कैशे पे टैप करके ओके पे टैप करना है। यहाँ पर आपको परमिशंस का ऑप्शन देखने मिलता है, ठीक है। ये जो ऐप परमिशंस का ऑप्शन देखने मिल रहा है ना, उसके ऊपर आपको टैप करना है। उसके ऊपर टैप करने के बाद यहाँ पर आप जो है कैमरे के ऑप्शन पर टैप करें और इसे जो है allow only while using this app या आस्क एवरी टाइम, ये जो allow only while using this app है ना, इसको जो उसके ऊपर टैप करें और उसको अलाउ कर दीजिए। और यहाँ पर उसका अदर परमिशंस के ऑप्शन पर टैप करें और ये सब जो भी दो परमिशंस हैं या फिर तीन होगा तो तीनों को जो है अनेबल कर दीजिए। ऑलवेज अलाउ के ऑप्शन पर टैप कर दीजिए और इसको भी ऑलवेज अलाउ के ऑप्शन पर टैप करें। और इतना होने के बाद आप जो है बैक आ जाइए। बैक आने के बाद बैक आने के बाद आप जो है ऐप ओपन करें। ऐप ओपन करने के बाद यहाँ पर आप टैप करोगे तो ये जो है वर्क करने लग जाएगा और वो जो प्रॉब्लम था वो भी आपको नहीं दिखाई देगा। अगर प्रॉब्लम अभी भी सॉल्व नहीं होता है तो आप जो है वापस सेटिंग्स में आइए। सेटिंग्स में आने के बाद ऐप्स पे जाइए। ऐप्स पे जाने के बाद मैनेज ऐप्स पे जाइए और यहाँ पर आप जो है WTMP जो सर्च करें WTMP, और इसको जो है आप क्या कर सकते हैं, टोटली क्लियर डेटा कर सकते हैं। क्लियर डेटा करने के बाद, क्लियर ऑल डेटा करने के बाद आप जो है ओके पे टैप करें। ओके पे टैप करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना होगा, ऐप को ओपन करना होगा। यहाँ पर जो है ऐप शुरुआत से शुरू होगा। यहाँ पर आप जो है इसके ऊपर टैप करें। इसके ऊपर टैप करने के बाद ओके पे टैप करें, अलाउ पे टैप करें और यहाँ पर आपका जो ऐप है वापस से जो है एक्टिव हो जाएगा और चालू हो जाएगा। जहाँ पर आपका जो ऐप है चालू होने के बाद और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ क्या करना होगा आपको। यहाँ पर आप जो ये दिखते हैं ये वाला, ये वाला ऑप्शन, इसके ऊपर आपको टैप करना है। इसके ऊपर टैप करने के बाद यहाँ पर इस ऐप के ऊपर आप जो है लॉन्ग प्रेस करें। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको दिखता है एक लॉक का ऑप्शन, उसके ऊपर टैप करें। जहाँ पर ओप्पो के फ़ोन्स में यहाँ पर आपको थ्री डॉट का ऑप्शन दिखता है, उसके ऊपर टैप करें तो लॉक का ऑप्शन दिखाई देगा। जहाँ पर लॉक के ऑप्शन पे लॉक के ऑप्शन पे आप टैप करते हो तो क्या होता है कि आपका जो फ़ोन, आपका मतलब आप जो फ़ोन अपना रैम क्लियर करते हो तो यहाँ पर ये जो ऐप है वो क्लियर नहीं होगा, वो आपके फ़ोन में ही रहेगा, मतलब आपके इसमें ही रहेगा, बैकग्राउंड में चलते रहेगा। जिससे क्या होगा कि आप जब भी फ़ोन अपना लॉक करते हैं और इसको ओपन करते हैं तो ये जो एप्लीकेशन बैकग्राउंड में चलता रहेगा और रैम क्लियर करने के बाद भी हटेगा नहीं। ये चीज़ आप कर लीजिएगा। जहाँ पर मैंने आपको जो जो तरीके बताए वो वो तरीके आप ट्राई करिए। अगर वर्क करते हैं तो बढ़िया, और नहीं करते तो फिर मुझे आप comment सेक्शन में बता सकते हैं कि आपको जो है प्रॉब्लम आ रहा है। जहाँ पर 99% जो है ये जो मैंने जो आपको तरीके बताए उससे जो है आपका प्रॉब्लम जो है Solve हो ही जाएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेगा, नहीं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। जहाँ पर अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आखिर में आप क्या कर सकते हैं, अपना जो ऐप है उसे अनइंस्टॉल करके री इंस्टॉल करें, फिर वापस ट्राई करें। ठीक है, बाय।